ऑटो लेआउट पर बात करने के बाद इस वीडियो में हम कंपोनेंट, variants और वेरिएबल्स को डिस्कस करेंगे कि आप किस तरह से components बना सकते हैं और components के बनाने के बाद आप किस तरह से variants डिफरेंट स्टेज यूज़ करके अपने design को और भी ज़्यादा इफेक्टिव और प्रोफेशनल वे में प्रेजेंट कर सकते हैं। और तो और components, variants और वेरिएबल की हेल्प से आप अपने design को फास्ट भी कर सकता है। तो बेसिक से बिल्कुल स्टार्ट करेंगे और इस वीडियो के बाद हम design सिस्टम पर भी बात करेंगे, आप किस तरह से एक ओवरऑल design सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। तो don't forget to subscribe my channel और चलते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं components की। Components is basically Figma का वो पावरफुल टूल है जिस पर आप कुछ एक्शंस परफॉर्म करके ओवरऑल अपने design को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जब मैं बिगनर थी तो मैं अपने design में components क्रिएट नहीं करती थी। तो ऐसा होता था कि एक लाइक फॉर एग्जांपल मैंने एक प्रोजेक्ट पर काम किया, उसकी तकरीबन हंड्रेड प्लस स्क्रीन थी और उसके अंदर क्लाइंट ने मुझे कहा, एट द एंड उसने मुझे कहा कि मुझे बटन्स का कलर चेंज करवाना है। तो उस टाइम वो चाह रहा था कि हम येलो से इसका कलर ब्लैक में कन्वर्ट कर लें। तो अब मेरे माइंड में ये क्वेश्चन था कि मैं हंड्रेड प्लस स्क्रीन्स का कलर एक लाइक इतने कम टाइम में कैसे चेंज करूँ। तो उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए फिर मैंने यही डिसाइड किया कि आइंदा मैं अपने design को कंपोनेंट में क्रिएट करूँगी। अब कंपोनेंट काम कैसे करता है? कंपोनेंट में जब मैं एक एलिमेंट का कंपोनेंट बनाती हूँ तो जो चीज़ मैं उस एलिमेंट पे करूँगी वो ओवरऑल मुझे अपने सिस्टम में दिखाई देगा। तो आप बात करते हैं कि आप किस तरह से figma में रहते हुए components क्रिएट कर सकते हैं और इसका क्या फ़ायदा होता है। तो सबसे पहले फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक रेक्टेंगल लेती हूँ और एक बटन क्रिएट करती हूँ और इसका जो कलर है वो मैं फॉर एग्जांपल ग्रीन कर देती हूँ और इसके राउंड कॉर्नर्स ऐड कर देते हैं ट्वेल्व, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मेरे पास ये एक बटन है और इसको मैंने कंपोनेंट में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपने इसको क्लिक करना है। तो आपका ये जो रेक्टेंगल है ये अब कंपोनेंट बन चुका है। और कंपोनेंट दिखते कैसे है, तो यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा कि ये फोर डॉट्स ये components का सैम्पल है, ठीक है। इसके अलावा जब आप यहाँ पर अपने लेफ़्ट साइड पर आप एसेट्स देखेंगे तो यहाँ पर आपकी फ़ाइल में मौजूद जितने भी components होंगे वो यहाँ पर आपको देखेंगे। आप यहाँ से सिंपली यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके, फॉर एग्जांपल अभी मैंने ये बनाया है तो इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह बनते हैं components. और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करती हूँ और इसका एक डुप्लीकेट निकालती हूँ या फिर एल्ट को प्रेस करके मैं इसका एक डुप्लीकेट निकालती हूँ तो ये इसका चाइल्ड होता है, ये पेरेंट होता है और ये चाइल्ड, इसको आप कह सकते हैं, इसके राइट आप इसकी लेफ्ट साइड पे ये इसका सैम्पल देख सकते हैं और कंपोनेंट का सैम्पल देख सकते हैं। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, इसका मतलब इसका डिफरेंस ये होता है कि आप जितने मर्जी इसके चाइल्ड निकाल लें या फिर इसी को डुप्लीकेट कर लें और इसको आप अपने जब भी जहाँ भी अपने पूरे design सिस्टम में यूज़ करेंगे। और फॉर एग्जांपल अब क्लाइंट चाह रहा है कि मैं इस बटन का कलर चेंज कर दूँ, तो आपको सिर्फ पेरेंट का कलर चेंज करना होगा और वो चेंजेस आपको अपने चाइल्ड पे भी दिखेंगे। आपने सिंपली यहाँ से जाकर अपने जो बटन होगा उसका कलर आपने चेंज कर देना, तो वो ओवरऑल पेरेंट में चेंज करने से आपको चाइल्ड में शो होगा, ठीक है। तो मैं इसी तरह करके आपको डिफरेंट और दिखाती हूँ, कुछ एग्जांपल दिखाती हूँ कि ये एक मेरा प्रोजेक्ट था जिसमें मैंने काम किया और ये काफ़ी ज़्यादा स्क्रीन बनाई और साथ ही साथ मैंने इस तरह करके कुछ components भी रखे, इनको हम डिटेल में अभी डिस्कस करते हैं। तो अभी फॉर एग्जांपल मेरा क्लाइंट ये चाह रहा था कि अभी या ये जो यहाँ पर बटन है ऐड इन्वेंट्री का कलर, इसका कलर अभी ब्लू है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसका कलर थोड़ा और डिफरेंट हो, फॉर एग्जांपल उसको ग्रीन चाहिए। तो सिंपली मैं क्या करूँगी, जहाँ जहाँ इस सिस्टम में जहाँ जहाँ पर ये वाला बटन यूज़ हुआ है ऐड इन्वेंट्री का कलर, इसका कलर हम ग्रीन करना चाहते हैं, तो सिंपली मैं यहाँ पर जाऊँगी और इसका कलर मैं चेंज कर दूँगी। तो आप देखेंगे कि जहाँ पर ये बटन यूज़ हुआ पूरे सिस्टम में ऐड इन्वेंट्री, यहाँ पर भी ऐड इन्वेंट्री, नीचे भी है इन्वेंट्री, तो उसका कलर ब्लू से ग्रीन में कन्वर्ट हो गया। तो कंपोनेंट का ये फ़ायदा होता है कि आपको आपको बार बार अपने design को चेंज करना पड़ता, ओवरऑल आपको बस पेरेंट में चेंज करना है और वो ओवरऑल पूरे design में आपका जो चेंजेस है वो डन हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तो था components के components होता क्या है, सिंपली इसका यही इंट्रोडक्शन था। अब हम बात करते हैं कि variants क्या होता है। अभी फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अगेन एक बटन बनाती हूँ, एक हम बटन बनाते हैं, इसका रेडियस थोड़ा सा मैं दे देती हूँ, इसका कलर हम ये रख लेते हैं और इसके सेंटर में हम लिख देते हैं बटन, ठीक है। इसका साइज़ भी 22 कर देता है और इसको वाइट कर देता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं। तो ये हमारे पास एक बटन है। अब मैं इसको ग्रुप कर लेती हूँ। अब ग्रुप करने के बाद मैं इसको रीनेम कर देती हूँ यहाँ पर बटन, और इसके बाद मैं इसको अब कंपोनेंट बनाऊंगी। अब मैंने इसको कंपोनेंट बना दिया। अब variants होता क्या है, variants कहते हैं कि एक ही चीज़ की डिफरेंट फेसेस, डिफरेंट स्टेट्स। जैसे इंसान के कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं उनके 2 से 3 फेसेस होते हैं, कभी वो कुछ रंग बदलता है, कभी कुछ रंग बदलता है, इसी तरह कुछ चीज़ों के भी फेसेस होते हैं। तो आप उनके, उनकी जो फीचर्स होते हैं, उनके प्रॉपर्टीज़ होते हैं, उनको चेंज कर सकते हैं variants के थ्रू। तो variants काम कैसे करता है, वो components पे काम करता है। सो ये हमारे पास ये कंपोनेंट बन गया। अब यहाँ पर आपको राइट साइड पर प्रॉपर्टीज़ दिखेगी और ये variants, variants, अब ये जो हमारा बटन है ये वेरिएंट इसका बन चुका है। तो अभी इसको ये आपको प्लस का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको आपने क्लिक करना है। तो इसको एक और इसका जो स्टेट है, इसकी जो फेस है वो आपको दिख रहा होगा। मैं आसान वर्ड्स में आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये वेरिएंट टू है, इसको मैं फॉर एग्जांपल नाम दे देती हूँ होवर का, ठीक है। और इसका जो स्टाइल है वो हम चेंज कर देते हैं, इसका जो जो इसका कलर है उसको हम लाइट कर देते हैं और बटन शार्प कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और प्लस को मैं क्लिक करती हूँ, यहाँ पर मैं इसको लाइट कर देती हूँ, ठीक है। इसको मैं अभी लाइट कर रही हूँ और इसको फिल हम बंद कर देते हैं। और जो इसका स्टोव है इसको ब्लैक से हम ब्लू में ही रखते हैं, ठीक है। और इसको मैं नेम दे देती हूँ इन लाइन बटन, ओके, ठीक है। एक और मैं वेरिएंट बना लेती हूँ डिसेबल का। डिसेबल में ये जो इसका कलर है इसको हम कर देते हैं, हम्म, ठीक है, इसका कलर हम कर देते हैं ग्रे और बटन का कलर भी हम कर देते हैं ग्रे में, ठीक है। तो हमारे पास ये कुछ variants बन गए हैं, मतलब कि एक बटन के डिफरेंट स्टेट्स बन गए हैं। अभी फॉर एग्जांपल अभी मैं इसका चाइल्ड निकालती हूँ यहाँ पर। अब आप देखिए यहाँ पर कि इसके डिफरेंट आपको फेसेस दिखेंगे, होवर भी, इनलाइन भी, डिसेबल भी। अब इसका फ़ायदा क्या होता है, variants के बारे में बात करते हैं कि इसका फ़ायदा क्या होता है। तो जैसे ही मैं इसको होवर करूँगी तो आपको इसकी डिफरेंट स्टेट दिखेगी बटन की, और लाइक ये होवर है तो इसको इनलाइन करेंगे तो ये वाला इसका फेस दिखेगा, अगर इसको डिसेबल करेंगे तो इसका ये वाला फेस दिखेगा। तो variants इस तरह से काम करते हैं, ठीक है। तो कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज़ में अगर हम बात करें तो ये जो components और variants होते हैं इन्हीं की हेल्प से फिर design सिस्टम बिल्ड किया जाता है। और कुछ इनकी जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स होती है बटन्स की वो इसी तरह से यूज़ होते हैं। तो अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम design सिस्टम बिल्ड करेंगे, ठीक है। अब ये यू आई किट है, आप यहाँ से डायरेक्टली जाएँ एक्सप्लोर कम्युनिटी पे और यहाँ पर आप लिखें design system, iOS design system अगर फॉर एग्जांपल लिखे तो आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर design किट्स मिल जाएंगी। आप इनको एक्सप्लोर करें। मैंने ये वाली ओपन की हुई है तो यहाँ पर आपको डिफरेंट लाइक वेरिएशंस मिल रही हैं, variants मिल रहे हैं आपको यहाँ पर लाइक बटन्स के। अच्छा, अब इन्होंने यहाँ पर ये चीज़ कैसे बिल्ड की हुई है कि इसी तरह variants बनाते बनाते, ठीक है, तो आप इस तरह करके अब इसके साथ किस तरह से आप और टाइप बना सकते हैं। एक तो बटन्स के साइज़ होते हैं, टेक्स्ट के साइजेस होते हैं, तो आप उन तमाम चीज़ों के भी variants बना सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो में आपको बहुत ही छोटा सा इंट्रोडक्शनल आपको कॉन्सेप्ट मैंने दिया है कि components और variants कैसे काम करते हैं। तो फॉर एग्जांपल अभी फॉर एग्जांपल हम इसको निकालते हैं और इसको चेक करते हैं कि उन्होंने किस तरह से बनाए हैं।
ठीक है, तो हमारे पास एक बटन है, यहाँ पर जैसे जैसे आप प्लस करते जाते हैं तो आपके पास और ज़्यादा स्पेस आती जाती है variants में। तो यहाँ पर उन्होंने डिफरेंट स्टेट्स बनाई हैं, कुछ कलर्स बनाए हुए हैं, लाइक पहले छोटा बड़ा बड़ा। तो जिस टाइप का भी बटन आप अपने सिस्टम में यूज़ करने वाले हैं, प्लीज़ उसका कंपोनेंट बना के आप सेपरेट कर लें और उसका चाइल्ड अपने design में यूज़ क्या करें, ताकि जब भी क्लाइंट को बाद में रिविजन, रिविजन जब वो करता है उसको ज़रूरत होती है तो आपका ज़्यादा टाइम ना लगे। ठीक है, तो यहाँ पर उसने डिफरेंट साइजेस के बटन क्रिएट किए हुए हैं, ये कुछ आउटलाइन है, कुछ डिसेबल्ड है, इसी तरह करके आप इस फाइल को एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो इस बटन की पे जब मैं क्लिक करूँगी तो यहाँ पर इसका मुझे सेकेंडरी आउटलाइन, इसके अलावा और भी डिफरेंट उसने यहाँ पर जो कि लिंक बनाए हुए हैं, तो आ, आ, आप इसको चेक कर सकते हैं। अभी फॉर एग्जांपल अभी मुझे कहीं पे भी design में ये यूज़ करना है तो वो कैसे यूज़ करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर डिफरेंट साइजेस है, आप सिंपली यहाँ से स्विच कर सकते हो और अपने design में बगैर बनाए, लाइक एक ही बार आपने बटन बना के रख लिया, आप उसको दोबारा आप दोबारा नहीं बनाओगे, बस वहाँ से पिक एंड ड्रॉप किया, पिक एंड ड्रॉप किया। इसके अलावा यहाँ पर आप सिंपली एसेट्स में देखें, आपको यहाँ पर सारे अपने components मिल जाएंगे, आपने यहीं से एक्सप्लोर करने हैं और सिंपली यूज़ करना है। ठीक है, अभी वापस चलता है फिग, अपनी figma फाइल में। अभी फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक लेती हूँ फ्रेम, एफ पर क्लिक करने से सिंपली फ्रेम आ जाता है। ठीक है, और मैंने जैसे कि यहाँ पर बटन बनाया है, इसको मैं कर देती हूँ यहाँ पर इसका चाइल्ड ले लेता है। ठीक है, फ्रेम को थोड़ा सा बड़ा कर लेता है, इसको बैक करता है, और यहाँ पर मैंने दो बटन ले लिए, फ्रेम को थोड़ा सा और बड़ा कर लेता है। ठीक है, अब मैं चाहती हूँ कि मैं ये जो है ये डिसेबल रहे, तो मैं सिंपली इसको डिसेबल यहाँ से कर दूँगी। इसका मैं टेक्स्ट सिंपली चेंज करूँगी यहाँ से नेक्स्ट, और इसको मैं कर दूँगी कैंसिल। ठीक है, इस तरह से ये आप बटन यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपने यहाँ से कलर इसके चेंज करना हो कि पूरे सिस्टम में इसका जो कलर है वो हमें दिखे, ग्रीन दिखे, और या फिर थोड़ा सा चेंज कर लेता है कलर्स, तो सिंपली ओवरऑल आपके सिस्टम में वो यूज़ हो जाएगा। ठीक है, तो components और variants इस तरह से काम करते हैं। तो ये तो था कि आप किस तरह से components और variants को यूज़ करके सिंपली एक चीज़ को, एक एलिमेंट को स्विच कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सोचें कि कुछ ऐसा हो कि मेरी एक क्लिक पर ओवरऑल पूरी की पूरी स्क्रीन चेंज हो जाए, यानी कि लाइट मोड को हम डार्क मोड में कन्वर्ट कर सकें, तो figma ने कुछ मंथ्स पहले एक अपडेट को लॉन्च किया, उसको कहते हैं variables. सो variables डेफिनेटली आपके ओवरऑल पूरे की पूरी स्क्रीन को स्विच करने में हेल्प करता है। अब ये काम कैसे करता है कि आपको अपने figma फाइल पर राइट साइड पे यहाँ पर लोकल वेरिएबल्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपने इस पर सिंपली क्लिक करना है। मैंने कुछ ऑलरेडी एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं, इसको डिलीट करता है। ठीक है, और कलेक्शन का नेम मैं लिखती हूँ फॉर एग्जांपल figma.
क्रिएट करते हैं तो यहाँ पर आपको वेरिएबल्स दिखेंगे। तो वेरिएबल्स क्रिएट करने के लिए आपने सबसे पहले यहाँ पर जाना है क्रिएट वेरिएबल। यहाँ पर आप वेरिएबल्स आप कलर्स में भी चेंज कर सकते हो, स्विच करने के लिए कलर्स भी स्विच कर सकते हैं, नंबर्स भी, स्ट्रिंग्स भी, बुलियन भी। ये figma का अपडेट आया है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर कलर्स के बारे में बात करने लगे हैं और कलर्स के फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक आपके सामने एक रेक्टेंगल बनाती हूँ, इसका कलर हम वाइट कर देते हैं, इसको अभी बंद कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखती हूँ this is the body text, इसको यहीं पर रखते हैं और दो बटन्स ले लेते हैं, ये वाले दो बटन्स ले लेते हैं। यहाँ पर कंट्रोल एक्स करके और फिर पेस्ट करने से वो लेयर के ऊपर आ जाता है, ठीक है। तो अभी हमारे पास ये एक, एक बैकग्राउंड कलर है, एक बॉडी टेक्स्ट जो टेक्स्ट है उसका कलर है, बटन का कलर है, डिसेबल्ड बटन का कलर है। अभी फॉर एग्जांपल मैं चाहती हूँ कि ये पूरा का पूरा डार्क थीम में या इसका कलर चेंज हो जाए, या फिर जो जो क्लाइंट चाहता है कि ये फ़ौरन से चेंज हो जाए, उसके लिए आप सिंपली एक स्विच के अंदर सेटिंग करके उसको कन्वर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए वेरिएबल्स यूज़ होते हैं। आपने सिंपली यहाँ पर जाना है और कलर इसको रीनेम करते हैं, हम इसको करते हैं बैकग्राउंड कलर, ठीक है। उसके बाद आपने शिफ्ट और एंटर डालना है तो ये सेकंड आ जाएगा। टेक्स्ट कलर इज़ ब्लैक, तो इस तरह से। और उसके बाद दोबारा से शिफ्ट एंटर करने से, प्रेस करके शिफ्ट एंटर करने से आपके पास कुछ और आ जाएंगे। तो इसको आपने फॉर एग्जांपल नाम दे देना है mean C T A, C T A means call to action, जिसको क्लिक करने से कोई ना कोई एक्शन परफॉर्म होता है उसको सी टी ए कहते हैं। तो यहाँ पर इसका ये कलर कर देता है। इसके अलावा डिसेबल्ड सी टी ए, इसका जो है इसको हम ग्रे कर देते हैं। इस तरह करके आप एंटर कर सकते हो। तो उसके बाद जब आप ये हमारे पास एक वैल्यू है, इसको हम कर देते हैं लाइट थीम, और जब आप यहाँ पर प्लस पे क्लिक करोगे तो आप उसके बाद इसका डार्क थीम के कलर यूज़ कर सकते हो। देखिए अभी मैं अगर इस पर प्लस पे क्लिक करूँगी तो मुझे जस्ट एक ही मोड मिलेगा वेरिएबल्स का, ठीक है। और अगर मैं चाहती हूँ कि मैं इस फीचर को यूज़ करूँ, और अगर मैं चाहती हूँ कि मैं लाइक पूरी पूरी स्क्रीन्स को स्विच कर सकूँ, उसके लिए मुझे figma का प्रो वर्जन यूज़ करना पड़ेगा। तो डेफिनेटली figma एक फ्री टूल है, लेकिन इसके अंदर कुछ ऐसे फीचर्स भी हैं, अपडेट्स भी है जो कि पेड है। उसके लिए फिर हम आ, अपने आने वाली वीडियोस में बात करेंगे कि आप किस तरह से लाइक पूरे के पूरे जो फ्रेम्स होता है उसको स्विच कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए आप सिंपली लाइक जब आप यहाँ पर प्लस करेंगे तो डार्क थीम के आपने मोड्स उसको यूज़ करना है। उसके बाद आप अपने जो फ्रेम है उसको आप किसी और फीचर्स के लाइक किसी और फेस में या स्टेट में ओवरऑल चेंज कर सकता है। सो इसको कहते हैं वेरिएबल्स। तो ठीक है, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि components कैसे काम करते हैं, वेरिएबल्स आप किस तरह से स्टेट्स चेंज कर सकते हैं। डेवलपर्स को बाज़ टाइम आपके जो एलिमेंट्स होते हैं उनकी डिफरेंट स्टेट्स चाहिए होती हैं, तो आप उनको इस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा वेरिएबल्स किस तरह से काम करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep growing, don't forget to subscribe my channel and don't forget to share with your friends who want to learn UX and UI. Peace.